Hello everyone and welcome to Testbook super coaching. इस video के अंदर हम बात करने वाले हैं OMR एग्जामिनेशन के बारे में। आपका UGC NET examination जो जून में होने वाला है वो OMR के ऊपर होगा। क्या इससे पहले OMR के ऊपर टेस्ट हुआ है? बिल्कुल हुआ है। 2018 से पहले जब एनटीए एग्जामिनेशन नहीं कंडक्ट कराता था, सीबीएसई कंडक्ट कराता था, तो वो OMR के ऊपर आपका एग्जामिनेशन लेता था। अब OMR के आने से क्या चेंजेस हुए हैं? एक तो स्टूडेंट्स को आदत ही नहीं है कि OMR के ऊपर आप एग्जामिनेशन दे रहे हो, पहली बार स्टूडेंट्स दे रहे हैं। अभी तक वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट दे रहे थे जहां पे आपको ऑनलाइन फिल करना होता था, यहां पे आपने OMR के ऊपर फिल करना शुरू कर दिया है। अब हम, हमने एक 12 तारीख में टेस्ट कराया था नोएडा में, वहां पे बहुत सारे स्टूडेंट्स आए एंड हमने कुछ चीजें देखी जो स्टूडेंट्स ने OMR के अंदर मिस्टेक्स की थी। इसीलिए हमने एक video बनाया जिसके अंदर हम बताएंगे कि OMR के ऊपर क्या मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है एंड गाइडलाइंस क्या है जो आपको क्लियरली फिल करनी है, देखना है कि OMR के ऊपर किस तरीके से टेस्ट देना है। तो सबसे पहले एक ही OMR आपको मिलेगा। आप वहां पे एग्जामिनेशन हॉल के अंदर खड़े होकर ये नहीं बोल सकते कि मेरी एक OMR गड़बड़ हो गई है, इसमें मिस्टेक्स हो गई है, तो मेरे को सेकंड OMR चाहिए, क्योंकि एक OMR आपको एक, एक कैंडिडेट को एक ही OMR मिलता है जो उसी के साथ आता है, उस पर उसका सीरियल नंबर वगैरह सारी चीजें लिखी होती है। तो सेकंड OMR वहां पे आपको नहीं मिलेगा। हमने जो 12 तारीख के अंदर जो टेस्ट कराया था नोएडा में, वहां पे स्टूडेंट्स ने एक, एक से ज्यादा दो OMR मांगने की कोशिश की थी, जो कि एग्जामिनेशन हॉल के अंदर एप्लीकेबल ही नहीं होगा। तो प्लीज मेक श्योर कि जो एक OMR आपको मिले वो आपको बहुत ही नीट एंड क्लीन तरीके से फिल करनी है। उसके अंदर कोई भी वाइटनर भी यूज नहीं कर सकते हैं। स्टूडेंट सोचते हैं कि अच्छा हम वाइटनर लेके चले जाएंगे, कुछ मिस्टेक होगी तो उसको वहां पे वाइटन कर देंगे, नहीं, ये भी नहीं कर सकते हैं। एक क्वेश्चन एक सर्कल, एक क्वेश्चन एक बबल, ये आपका नारा होना चाहिए जब आप एग्जामिनेशन लेके जाए। वन क्वेश्चन वन सर्कल। वहां पे एक क्वेश्चन के अंदर दो सर्कल नहीं हो सकते हैं, दोनों के वो क्वेश्चन ही आपका खारिज हो जाएगा, चाहे आपका सही हो गलत हो। उसके साथ साथ जो आपका रोल नंबर है, सेंटर है, एग्जामिनेशन से रिलेटेड चीजें हैं, वो क्लियरली फिल होनी चाहिए, वो क्लियरली फिल होनी चाहिए आपकी OMR sheet के अंदर। तो प्लीज मेक श्योर इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से आ, पढ़ना। आपको OMR पहले मिल जाएगी, 10-15 मिनट पहले मिल जाता है एंड वहीं पे फिल कर लेना 10-15 मिनट के अंदर आराम आराम से। ब्लैक बॉल पेन लेके जाना OMR के ऊपर, वो OMR जो होता है वो रीड करता है, स्कैनर जो है रीड करता है एंड सबसे बढ़िया किसके अंदर रीड किया जाता है, ब्लैक बॉल पेन के अंदर। तो ये आपको लेके जाना है एंड इसी से ही आपको एग्जामिनेशन देना है। जेल पेन इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि OMR वो खराब कर देता है। तो ये गाइडलाइंस नेसेसरी है OMR fill करने के लिए। Then OMR होती कैसी है, तो आप ये देख सकते हैं ऐसी होती है OMR जहां पे आपको नाम लिखना होता है। जैसे आ, हो सकता है कि OMR के ऊपर नाम ना लिखा जाए, रोल नंबर लिखा जाए, ठीक है, जरूरी नहीं है कि हर जगह नाम लिखा जाता है। तो यहाँ पे आपको रो, नाम, रोल नंबर लिखना होगा, रोल नंबर के नीचे जो भी आपका रोल नंबर है वो ऐसे फिल करते हुए जाना होगा, ठीक है। मान लीजिए 1 2 3 4 ये आपका रोल नंबर हो गया, तो यहाँ पे 1 हो गया, ये 2 हो गया, ये थ्री, यहाँ पे 3 हो गया। देखो ये मिस्टेक नहीं करनी है, जो अभी मैंने मिस्टेक की कि यहाँ पे मैंने 3 में यह लगा दिया, आराम से फिल करना है। ये 3 हो गया, ये 4 हो गया, यहाँ पे 5, फाइव हो गया। तो ये मिस्टेक नहीं करनी है, ये मिस्टेक जल्दीबाजी में होती है, तो तभी आपको 10-15 मिनट लेके जाना है एंड उसको फिल करना है, ठीक है। यहाँ पे रोल नंबर, ये आपका सेट, ये मैंने आपको रोल नंबर का यहाँ पे एग्जांपल लेके बताया था, ऐसे आपका रोल नंबर आएगा, आपका सेट आएगा ए बी सी डी, जो भी ये सेट आए ए ए ऐसे लिखना है। सब्जेक्ट कोड आएगा तो जीरो जीरो सिक्स जो भी आपका कोड होगा, तो इस तरीके से जीरो देख लेना, जीरो कहाँ पे है, यहाँ पे है जीरो है, यहाँ पे है जीरो। बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत बहुत सारी OMR sheet के अंदर यहीं पे जीरो आ जाता है, लेकिन कई कई जगह यहाँ भी आता है, तो प्लीज मेक श्योर कि ध्यान से देख लेना जीरो कहाँ पे है। एंड अकॉर्डिंगली आपको इस तरीके से अपने वन फिफ्टी क्वेश्चन फिल करने हैं, जिसमें ये भी मिस्टेक नहीं करनी है कि आप ऐसे कर दें कि ये ये क्वेश्चन दिया, इसका आंसर यहाँ पे दिया, उसके साथ ही सेकंड क्वेश्चन का भी आंसर यहीं दे दिया, या यहाँ पे फिल करते जा रहे हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन का आंसर दे रहे थे, थर्टींथ क्वेश्चन का भी यहीं पे दे दिया, फिर होगा क्या, ये ट्वेल्थ क्वेश्चन ये खारिज हो जाएगा, ये काउंट ही नहीं होगा। ये मिस्टेक्स है OMR के अंदर, तो मिस्टेक्स कौन सी अवॉइड करनी है, आस्किंग फॉर अनदर OMR, एक ही OMR आपको मिलेंगी। देन ऐसी मिस्टेक्स को अवॉइड करना जो मैंने आपको अभी दिखाया कि ऐसा भी नहीं करना है कि अगर, अगर आपने देखो जीरो है यहाँ पे, तो जीरो यहाँ पे आता है, तो आपने गलती से यहाँ पे अगर जीरो भर दिया तो उसको ऐसे काटा नहीं करना है, उसको ये काटा नहीं करना है, ठीक है। कभी उसको काट दो, सोचो कि ये हमसे गलती हो गई, नहीं, वो OMR के अंदर रीड ही नहीं करेगा। ओके, एंड उसके साथ क्लियरली देखो, क्लियरली यहाँ पे आप ये OMR sheet देख सकते हो, क्लियरली फिल करते हुए जाना है, क्लियरली फिल करते हुए, कोई मिस्टेक नहीं, कोई ओवरलैपिंग नहीं, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है OMR sheet के ऊपर। जैसे कि देखो ये मिस्टेक बहुत सारे स्टूडेंट्स ने किया था, जो 12 तारीख में जो एग्जामिनेशन हुआ था, कि वो उन्होंने क्वेश्चन पढ़ा एंड आंसर उन्होंने ये दे दिया ए, लेकिन उन्होंने दोबारा क्वेश्चन पढ़ा, उनको लगा कि नहीं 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 अब तो ये ये तो नहीं है, और उन्होंने बी फिल करना शुरू कर दिया, ठीक है। ये ऐसे भी हो सकता है कि ये उन्होंने सही आंसर दिया, आ, यहाँ पे उन्होंने मार्क कर दिया, फिर एकदम से ध्यान आया अच्छा आंसर तो ये होना चाहिए। अब इसका, इस क्वेश्चन का क्या होगा, इस क्वेश्चन का होगा कि ये क्वेश्चन खारिज हो जाएगा, ये काउंट ही नहीं होगा। ओके, तो सही तरीका क्या है OMR फिल करने का, सही तरीका क्या है, सही तरीका है ये जो कि आप देख सकते हैं, क्लियर कट होना चाहिए, क्लियर कट। तो ये क्लियर क्लियर बिल्कुल क्लियर। एंड यहाँ पे ये मिस्टेक्स को अवॉइड करना है कि ऐसे ऐसा नहीं होना चाहिए, ये राइट ऐसे भी नहीं लगा सकते कि राइट लगा दे रहे हैं फिर फिल कर रहे हैं, नहीं, ऐसे भी नहीं होना चाहिए, ऐसे भी नहीं होना चाहिए, ऐसे भी नहीं होना चाहिए, बाहर भी नहीं जाना चाहिए। ये क्लियर तरीका है OMR फिल करने का। ओके, नीट एंड क्लीन, कोई ओवरलैपिंग नहीं। तभी हम आपके साथ कंटिन्यू से प्रैक्टिस भी करा रहे हैं। हमने ऑफलाइन, ऑफलाइन OMR बेस्ड टेस्ट भी लिया था 12 तारीख के अंदर, जिसमें हमने स्टूडेंट्स का देखा कि क्या उनसे मिस्टेक हुई है, हमने उनको गाइड करने की कोशिश की थी एग्जामिनेशन हॉल के अंदर भी। ओके, तो ये मिस्टेक्स को आपको अवॉइड करना है। करेक्ट मेथड ये है, इनकरेक्ट मेथड ये है, ध्यान से देखिएगा। ओके, एंड उसके साथ ही अगर आप UGC NET 2024 दिसंबर के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अभी भी आपके पास बहुत टाइम है, छह सात महीने आराम से पढ़िए, paper one paper two test series लगाइए, सारी चीजें आपको कहां पे मिलेंगी, टेस्ट बुक सुपर कोचिंग के ऊपर। लास्ट डे ऑफ सेल है आज, तो जल्दी जाइए एनरोल कर लीजिए। तो ये लास्ट टाइम है एंड दिसंबर 2024 की प्रिपरेशन करना शुरू कर दीजिए। बैचेस शुरू हो चुके हैं पेपर वन पेपर टू के। तो paper one political science, history, geography, commerce, economics, law, education, English, Hindi, management, sociology and home science, इनके बाइलिंगुअल बैच शुरू हो चुके हैं। तो एक सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको सारी चीजें मिल जाती हैं, पेपर वन भी, पेपर टू भी, टेस्ट सीरीज भी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी एंड बूस्टर कोर्स भी, जो एग्जामिनेशन के एंड टाइम पे आपकी काफी मदद करता है। आपको करना क्या है, ये नंबर दिया हुआ है, इस पे कॉल कीजिए, जीरो लगाना मत भूलिएगा, zero eight zero four five double eight double eight one two, इस पे कॉल कीजिए एंड फटाफट से जाके एनरोल कर लीजिए, क्योंकि दिसंबर में अगर आपको जेआरएफ चाहिए तो आपको टाइमली प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। Okay guys, so thank you very much, take care and goodbye. And for more information, अगर पेपर वन हिस्ट्री आपको प्रिपरेशन करनी है अच्छे से, स्पेशल हिस्ट्री के स्टूडेंट्स, तो ये ना हमारा टेलीग्राम चैनल, इसको ज्वाइन कर लीजिए अश्विनी सर टेक्स्ट बुक को। Thank you very much, take care and goodbye.